नमस्कार दोस्तों, Gyan Ki Baatein यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ मच्छर भगाने का सबसे आसान उपाय, और ये सबसे आसान तरीका है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसमें कपूर लेंगे और कपूर की मात्रा अपने रूम के अनुसार बढ़ा सकते हैं। हालाँकि मैं आपको दिखाने के लिए दो कपूर का यूज कर रहा हूँ और जैसा कि आप देख रहे हैं मैं दो कपूर यहाँ पे लिया हूँ। अगर आपका रूम बड़ा है तो चार पाँच कपूर ले सकते हैं। कपूर को आप या तो ज़मीन पे भी रखकर जला सकते हैं या किसी चीज़ में रखकर जला लें ताकि वहाँ पर दाग ना लगे। और इसको करना है, इसको आपको कपूर को जला देना है। कपूर को जलाकर और खिड़की और दरवाजे बंद कर दें आप कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए, और कपूर को पूरी तरीके से जलने दें। और अपने घर के दरवाज़ों, जिस रूम में आप इसको जला रहे हैं उसमें रूम, उस रूम में दरवाज़ा बंद कर दें और खिड़की को भी बंद कर दें 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि धुआँ उस रूम में रहे। दरअसल होता यह है कि मच्छर जो है कपूर का धुआँ का जो स्मेल होता है वो बर्दाश्त नहीं कर पाता है। या तो वो भागने की कोशिश करेंगे या वो मर जाएँगे, पूरी तरीके से मर जाएँगे। और जो बाकी मच्छर हैं वो स्मेल के कारण अंदर आएँगे नहीं। तो इस कपूर को पूरी अच्छी तरीके से जलने दें अपने रूम के अंदर, और आप देखेंगे कि मच्छर जो अंदर रूम के अंदर थे वो मर गए, मर गए हैं। अगर आप खिड़की खोल देंगे तो जो मच्छर है वो बाहर की तरफ भागने का कोशिश करेंगे। तो आप खिड़की खुला भी छोड़ सकते हैं, लेकिन इसमें क्या होता है कि जो कपूर का जो धुआँ होता है वो बाहर निकल जाता है। तो पहले 10 से 15 मिनट के लिए आप अपने रूम के खिड़की और दरवाजे बंद कर दें, उसके बाद आप खोल सकते हैं ताकि वो सारे मच्छर बाहर की तरफ भागने की कोशिश करेंगे या मर जाएँगे। तो इस उपाय को आप ज़रूर अपनाएँ और इस उपाय को अपनाकर आप मच्छर को अपने घर से भगा सकते हैं। और ये बहुत ही आसान तरीका है। कपूर आपके घर में आसानी से मिल जाएगा। लोग इसको पूजा में, पूजा पाठ वाले जगह पे आप अपने घर में किसी से मांग सकते हैं। जो पूजा करते हैं वो कपूर जलाते हैं, तो कपूर आसानी से आपके घर में मिल भी जाएगा। दोस्तों, ये था मच्छर भगाने का आसान उपाय। अगर आप इसी तरह के ज्ञानवर्धी जानकारियाँ जानना चाहते हैं और स्वास्थ्य संबंधी जानकारियाँ जानना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें। धन्यवाद।